हाँ तो भाई आप सभी का डिमांड आ रहा था कि न्यू विजेट्स कलेक्शन में आप सभी के लिए लेके आऊँ new system launcher के अपडेट के साथ। तो ये रहा आपके सामने न्यू विजेट्स कलेक्शन, जो कि आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा और इसे आप अपने रेडमी और एम आई के फ़ोन के अंदर यूज कर पाओगे system launcher वाले डिवाइसेज के साथ, जबकि poco launcher पे ये काम नहीं करेगा। तो चलिए देखते हैं कि कौन-कौन से विजेट्स कलेक्शन और ये किस तरीके से काम करेंगे। साथ साथ अगर आप ये फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो मैं आपको बता दूं कि ये हमारा एपिसोड नंबर I think 11 या 12 होने वाला है। तो बहुत सारे वीडियोस दे रखे हैं और बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट मैंने आपको भाई यहाँ पे विजेट्स भी प्रोवाइड किए हैं, तो उन सभी को चेकआउट कर लेते हो तो भाई आपके पास एक ह्यूज विजेट्स का कलेक्शन हो जाएगा, जो कि आपके miui 13 या miui 14 दोनों पे अच्छे से काम करने वाला है। तो चलिए वीडियो शुरू कर, और आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, प्लीज़ लाइक करिएगा और शेयर करिएगा जितना हो सके उतना अपने दोस्तों के साथ, क्योंकि आजकल व्यूज डाउन जा रहे हैं तो आपकी थोड़ी सपोर्ट की ज़रूरत है। तो यहाँ पे मैं आपको सबसे पहले विजेट सारे दिखाता हूँ, उसके बाद प्रोसेस दिखा दूंगा। ऐसा आपको ऑलरेडी पता होगा तो प्रोसेस देखने की जरूरत नहीं है। यहाँ पे इस बार आप देखो ये जो एक सिंगल विजेट है, इसमें काफ़ी कुछ चीज़ें आपको ऐड देखने को मिलती है। जैसे कि यहाँ पे जो आपका बर्ड्स होगा या फिर आप भाई निकबैंड वगैरह यूज करते हो उसका बैटरी परसेंटेज शो करेगा। जैसे कि फिलहाल मैं यहाँ पे कनेक्ट कर रखा हूँ वन प्लस वाला, ठीक है, जो कि यहाँ पे भी 90 दिखाई दे रहा है और इसके अंदर भी आपको 90 देखने को मिलता है। तो यहीं से आपको बैटरी परसेंटेज पता चल जाएगा। उसके बाद आपका है जो फ़ोन का जो बैटरी परसेंटेज है वो देखने को मिल जाएगा। और अगर आप स्मार्ट वॉच वगैरह यूज करते हो ना, जैसे मैं यूज कर रहा हूँ, तो उसका भी यहाँ पे दिखाई देगा, बस मैंने कनेक्ट नहीं कर रखा। अनदर यहाँ पे आपको वेदर इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको टाइमिंग देखने को मिल जाता है, यहाँ पे आपको देखने को मिलता है जो कि स्टोरेज साइज वगैरह है, यहाँ पे स्टेप वगैरह। अगर आप स्टेप काउंटर वाले एप्लीकेशन को अपने फ़ोन के अंदर रखोगे तो ये डायरेक्ट उसे ओपन कर देगा। तो आप चाहते हो कि ये लिंक रहे तो ये मी फिट वाला जो एप्लीकेशन है वो डाल लेना अपने फ़ोन के अंदर। बाकी यहाँ पे कुछ और चीज़ें देखने को मिलती है जो कि आप इग्नोर कर सकते हो इसे। यहाँ पे एक एडवांस वाला मैंने फोल्डर क्रिएट किया है जो कि यार मुझे रियली में काफ़ी अच्छा लगा है, जो कि आप देख सकते हो इस तरीके से ये काम करता है। तो भाई आप इसे यूज करोगे तो काफ़ी मज़ा आने वाला है, जो कि अब तक आपने शायद यूज नहीं किया होगा। अनदर यहाँ पे बैटरी लेवल आपको देखने को मिलता है, जो कि जैसे जैसे चार्ज होता है उस तरीके से यहाँ पे इमेज दिखाई देगा। और यहाँ पे डेटा यूजेज का विजेट भी मैंने ऐड कर दिया इस बार, यानी आप जितना भी डेटा यूज करोगे यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि आपने कितना डेटा है जो यूज किया है। बट अभी फिलहाल मैंने सिम कार्ड नहीं डाल रखा है, लेकिन ये प्रॉपर है जो आपका काम करता है। बाकी आपको क्लॉक मिल जाता है, अनदर यहाँ पे भी आपको क्लॉक देखने को मिलता है और इसमें एनिमेशन भी आपको देखने को मिलता है कुछ कुछ विजेट्स के अंदर, और मोस्टली ये लिंक रहते हैं आपके सिस्टम से। अनदर डिफरेंट टाइप का मैंने यहाँ पे वेदर ऐप ऐड कर दिया है, जो कि मुझे अच्छा लगा। डिफ़ॉल्ट वाला तो आप काफ़ी टाइम से यूज करते हुए आ रहे हो, तो कुछ नया रखो ताकि अच्छा लगे। और यहाँ पे भी आप देखो एक क्लॉक फॉर्मेट है जहाँ पे आपको सेकंड भी दिखाई देता है और एक येलो, ग्रीन और रेड जो डॉट है वो भी आपको टाइमिंग को इंडिकेट करता है। और आप देख सकते हो जो ग्रीन वाला है ना वो रन कर रहा है, जो कि हमारे सेकंड को इंडिकेट करता है। ऊपर यहाँ पे आपको टाइमिंग भी देखने को मिल जाता है वेदर वगैरह के साथ, और यहाँ पे आपको डेट वगैरह भी देखने को मिलता है, जो कि मुझे ये भी क्लॉक अच्छा लगा। तो आपको इनमें से जो भी क्लॉक पसंद आते हैं वो आप यूज कर सकते हो, बाकी को आप चाहो तो रखो या फिर रिमूव कर दो, मर्जी आपकी।
यहाँ पे आपको एक कैमरे का शॉर्टकट भी देखने को मिलता है जो कि विजेट्स के रूप में है, और डायरेक्ट यहाँ पे एक और बैटरी का भी ऑप्शन देखने को मिलता है। तो दोनों एक दूसरे के साथ मर्ज रहते हैं। और फिर से यहाँ पे डिफरेंट फोल्डर मैंने जो सेट कर रखा है जो कि डायरेक्टली जो क्लिक करते हैं आपका जो ओपन हो जाएगा इस तरीके से, तो ये भी मुझे अच्छा लगा। और फिर से यहाँ पे बैटरी का अनदर, जहाँ पे आपको स्क्रीन ऑन टाइमिंग वगैरह और परसेंटेज वगैरह दोनों शो करेगा, एस्टिमेट वगैरह, जो कि अच्छा लगा। फिर से यहाँ पे आपको देखने को मिलता है अनदर कैमरे का शॉर्टकट विजेट, और ये वाला है जो आपका लिंक नहीं रहता है, ये कोई चाइना एप्लीकेशन उसे इग्नोर मारो। और ये हमारा नोटपैड, जहाँ पे टाइप करते हैं आपका भाई नया नोटपैड क्रिएट होने के लिए आ जाएगा सामने। और अगर आप ऑल नोटपैड को ओपन करना चाहते हो तो ऊपर टैप कर दो, आपका जो नोटपैड डायरेक्टली ओपन हो जाएगा और जितने भी नोट्स होंगे वो सारे यहाँ पे नजर आएंगे। यानी एक यहाँ पे विजेट के अंदर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, डायरेक्ट नया क्रिएट करने का या डायरेक्ट ऑल को ओपन करने का, जो कि मुझे पसंद आया। फिर से यहाँ पे डायरेक्ट आपको गैलरी देखने को मिलता है, टाइमिंग के साथ वेदर भी और एनिमेशन भी, और यहाँ पे एक कैलेंडर। तो मैंने विजर्स क्लॉक के कुछ ऐड कर रखे हैं कई सारे, तो जो भी अच्छा लगे वो आप रख लेना। उसके बाद यहाँ पे फिर से आपको देखने को मिलता है जो कि एनिमेटेड है, और आप हमेशा कहते हो हमें डॉग और किटी दोनों चाहिए, तो दोनों मैंने यहाँ पे ऐड कर रखा है। और फिर से नॉर्मल जो Super Folder है वो ऐड किए हैं, जो कि इस बार काफ़ी ज़्यादा है, जो कि आप डिमांड करते हो भाई इसकी संख्या थोड़ी ज़्यादा होनी चाहिए। लेकिन हाँ, यहाँ पे आप वीडियो को रोक के आप देख लो कि मैं कौन कौन से एप्लीकेशन अपने फ़ोन के अंदर रख रखा हूँ, क्योंकि कुछ एप्लीकेशन आपके फ़ोन के साथ सिस्टम डिफॉल्ट आते हैं और कुछ मैंने अलग से डाल रखा है। तो आपके पास अगर एप्लीकेशन जो अलग से मैंने डाल रखा है वो नहीं रहेंगे तो एक दो फोल्डर आपके मे बी मिसिंग हो सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे जीपे है और फोटो है, तो अगर ये दोनों एप्लीकेशन आपके फ़ोन के अंदर नहीं रहेंगे ना तो ये फोल्डर आपके फ़ोन में क्रिएट ही नहीं हो पाएगा। दूसरा यहाँ पे फेसबुक और Instagram है, तो ये एप्लीकेशन अगर आप प्ले स्टोर से डाउनलोड नहीं करते तो जब भी आप यूज करोगे मेरे फाइल को तो ये फोल्डर आपका है जो गायब हो जाएगा सेम उसी तरीके से। इसलिए मैं यहाँ पे सारे एप्लीकेशन आपको शो कर रहा हूँ ताकि अगर आपके फ़ोन के अंदर ये एप्लीकेशन ना हो तो डाल लेना। उसके बाद ये फोल्डर आपका क्रिएट हो जाएगा। बाद में आप चाहो तो इसके अंदर कुछ और एप्लीकेशन मूव करो और बाकी एप्लीकेशन को अनइंस्टॉल कर दो, मर्जी आपकी होगी। देखो यहाँ पे और भी आपको जो Super Folder देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो जो भी फोल्डर के अंदर एप्लीकेशन है वो आपके फ़ोन के अंदर होना चाहिए कंपलसरी। और यहाँ पे फिर से आपको जो बैटरी का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पे वेदर का ऑप्शन है, यहाँ पे कैलेंडर का है, और यहाँ पे आपको लाइव क्लॉक वगैरह भी देखने को मिलता है, जिसका सेकंड यहाँ पे रन करते हुए नजर आता है। तो ये सारे विजेट्स मुझे रियल में काफ़ी अच्छे लगे हैं और पहले से थोड़े डिफरेंट और यूनिक विजेट्स है, तो मैंने पहले भी प्रोवाइड किया है बट इस बार का भी थोड़ा अलग देखने को मिलता है। और ये आपका नॉर्मल है जो क्लासिक मोड में काम करता है, जबकि बहुत सारे लोग अपने फ़ोन को क्लासिक नहीं ऐप ड्रॉअर के मोड में यूज करते हैं। तो उसके लिए क्या करना होगा तो चलिए आपको मैं दिखाता हूँ। सिंपली ऐप ड्रॉअर पे स्विच कर देना है और सेम फाइल आपका क्लासिक मोड में भी वर्किंग रहेगा और ऐप ड्रॉअर मोड में भी वर्किंग रहेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हो, अब यहाँ पे हमारा है जो ऐप ड्रॉअर एक्टिवेट हो चुका है, सारे ऐप्स यहाँ पे नजर आ रहे हैं और सेम विजेट से बस इधर का उधर है, आप रीअरेंज कर सकते हो। यहाँ पे देखो कि आपको यहाँ पे वही एप्लीकेशन देखने को मिले जो कि मैंने वहाँ पे भी आपको दिखाया था, धीरे धीरे ये लोड हो गया सब कुछ। तो इस तरीके से देखने को मिलेगा, सेम विजेट है, सेम यहाँ पे डेटा यूजेज, बैटरी और वेदर वगैरह है।
सेम यहाँ पे क्लॉक है, बैटरी है, फिर से वही विजेट्स एंड क्लॉक देखने को मिलते हैं। बट यहाँ पे दो विजेट्स मैंने एक्स्ट्रा डाले हैं। एक यहाँ पे आपका स्मार्ट बड्स का है जो कि कनेक्ट रखोगे तो दिखाई देगा बैटरी वगैरह, और ये अनदर क्लॉक का ये देखने को मिलेगा। और फिर से एक और डिफरेंट यहाँ पे आपको दिखाई देता है, जहाँ पे आपको वेदर के ऊपर लेके जाएगा, ये कैलेंडर पे लेके जाएगा और ये आपका जो थीम पे लेके जाएगा। तो इस तरीके से ये भी आपको लिंक मिलता है और यहाँ पे ये कैमरे के ऊपर लेके जाएगा। तो इसे भी आप चाहो तो रखो या फिर रिमूव करो। और यहाँ पे वही कैट और डॉग का है जो आपको देखने को मिल जाता है लाइव वाला, जो कि मुझे पसंद आया। फिर से वही कैमरा का आपको देखने को मिलता है और नोट्स का, कैलेंडर का और Super Folder वगैरह जो मैंने यहाँ पे क्रिएट कर रखे हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा इस बार जो कलेक्शन मैंने आपको जो प्रोवाइड कर दिया है। तो I hope कि ये सारे विजेट्स आपको पसंद आए होंगे। लेकिन रही बात कि इसे यूज कैसे करना है, तो आपको नहीं पता है तो चलिए स्टेप को चेकआउट करते हैं कि कौन कौन से स्टेप आपको फॉलो करने होंगे ताकि ये सारे विजेट्स वगैरह आप अपने रेडमी और Xiaomi and MI के फ़ोन के अंदर यूज कर पाओ। बट अफसोस की बात यह है कि ये पोको में काम नहीं करेगा। तो यहाँ पे आप देखो कि मैंने सब कुछ जो सिंपल एंड नॉर्मल कर लिया है ताकि आपको मैं पूरा स्टेप है जो बता सकूँ। अब क्या करना है, दो फाइलें दी गई है, एक तो आपको जिप फाइल मिल जाएगा जो कि हमारा विजेट का होगा और दूसरा हमारा System Launcher. आप चाहो तो System Launcher अपना डिफॉल्ट वाला यूज कर सकते हो या फिर आप लेटेस्ट यूज करना चाहते हो तो लेटेस्ट भी यूज कर सकते हो। लेकिन ये इतना ध्यान में रखना है कि जो भी आपका डिफॉल्ट launcher है फ़ोन के अंदर उसमें ये डबल एक्सेल वाला ऑप्शन होना चाहिए इनेबल। अगर नहीं है तो भाई launcher को आपको अपडेट करने की ज़रूरत है। तो यहाँ पे ये रहा launcher जो कि वर्जन है यहाँ पे four point three nine point nine point six four five something something. इसे आपको सिंपली इस तरीके से टैप करना है और अपडेट कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। अपडेट कंप्लीट होने के बाद आप होम पे आ जाओ। अब यहाँ पे इस launcher में ज़्यादा कुछ चेंज तो देखने को नहीं मिलेगा, काफ़ी टाइम से सब कुछ सिमिलर हमें देखने को मिल रहा है, तो सब कुछ सेम टू सेम रहेगा। लेकिन हाँ, इसकी स्मूथनेस थोड़ी सी आपको इंप्रूव लगेगी। अगर पिछले वाला का स्मूथनेस आपको पसंद नहीं आता होगा तो अदरवाइज सिमिलर ही आपको फील आएगा। तो launcher अपडेट हो जाने के बाद सिंपल आपको सेटिंग में आना है, अबाउट फ़ोन पे जाना है और यहाँ पे आपको मिलेगा बैकअप एंड रीस्टोर। इस पे टैप करना। अगर आपने लॉक स्क्रीन पासवर्ड सेट कर रखा है तो वो पासवर्ड आपको यहाँ पे इन करना है। मैंने इन कर दिया। इन करते ही आपको शायद मे बी फर्स्ट टाइम जब आप ओपन करोगे कुछ परमिशन वगैरह पूछेगा तो सारे परमिशन दे देना। उसके बाद ये चीज़ दिखाई देगी। अब यहाँ पे जितने भी ऑप्शन सेलेक्ट रहते हैं सभी को आप है जो अनटिक कर दो। अब यहाँ पे जो अदर और सिस्टम ऐप डेटा है इस पर बीच में क्लिक करो, ये आपका खुल जाएगा। नीचे आओ जहाँ पे आपको दिखाई देगा launcher, इस पर सिलेक्ट करो और बैकअप क्रिएट कर दो, जो कि आपका अलग अलग साइज में जो बैकअप क्रिएट होगा आपके फ़ोन के अंदर। बैकअप होने के बाद फिनिश करो, होम पे आ जाओ। अब मैंने जो दूसरा फाइल दिया है जिप वाला, उसे क्या करना है आपको इस तरीके से एक्सट्रैक्ट कर लेना है अपने फ़ोन के अंदर। एक्सट्रैक्ट करने के बाद ये फोल्डर बनेगा, इसे ओपन करो। यहाँ पे एक और फोल्डर है, इसके अंदर फाइल नजर आएगी। तो ये जो लास्ट वाला फोल्डर है ना, इसे क्या करना है आपको सिलेक्ट करना है। आप चाहो तो कॉपी या मूव करो। उसके बाद internal storage, MIUI बैकअप, ऑल बैकअप, और अब यहाँ पे आपको इसे पेस्ट कर देना है, ठीक है। ये जो मैंने बैकअप क्रिएट किया था ना वो वाला फोल्डर है, आप चाहो तो इसे डिलीट भी है जो कर सकते हो या फिर रखे रहो, जब आपको वापस डिफॉल्ट आना हो तो आप वापस रिस्टोर कर लेना। अब ये यहाँ पे आ चुका है, इसके अंदर डायरेक्ट आपको फाइल नजर आ रही है जो कि करीब करीब 160 एमबी के आसपास का है। अब वापस होम पे आना है, सेटिंग पे जाना है, फ़ोन पे जाना है, backup and restore mobile data, फिर से लॉक स्क्रीन पासवर्ड डालना है आपको अपना वाला। यहाँ पे अब इस बार रीस्टोर पे आएंगे, आप देखो यहाँ पे ये फाइल साइज नज़र आ रहा है, इस पे क्लिक करेंगे और रीस्टोर कर देंगे। यहाँ पे सक्सेसफुली ये रीस्टोर हो चुका है और सम टाइम किसी किसी डिवाइसेज में ये रीस्टोर एरर शो कर सकता है, तो दोबारा सेम स्टेप फॉलो कर लेना। अगर काम हो गया तो अच्छी बात है, नहीं हुआ तो भाई अफसोस की बात है, शायद आपके फ़ोन में ये काम नहीं कर रहा है, सपोर्ट नहीं ले रहा, इसलिए आपको जो एरर देखने को मिल रहा है। अदरवाइज मोस्टली डिवाइस में ये काम करेगा। अब यहाँ पे मैंने कर दिया बैक। अब होम स्क्रीन पे जैसे मैं यहाँ पे होम स्क्रीन पे स्वाइप करूंगा, अब आप यहाँ पे देखोगे सारे विजेट्स जो आ चुके हैं और ये जो हमारा है जो बाय डिफॉल्ट ऐप डोर के मोड में जो एक्टिवेट हो रखा है और सारी चीज़ यहाँ पे क्रिएटेड है। लेकिन आप अगर क्लासिक यूज करते हो तो सिंपली आप क्या करो, अपने फ़ोन के सेटिंग में आ जाओ, होम स्क्रीन पे जाओ, होम स्क्रीन में यहाँ पे आप जो इसे क्लासिक पे कर दो, अब आपको सारे क्लासिक के विजेट्स है जो देखने को मिल जाएंगे। तो इस तरीके से ये सारी चीज़ आप यहाँ पे यूज कर पाओगे। और रिमेंबर वन थिंग कि जितने भी Super Folder में आपको एप्लीकेशन नज़र आ रहे हैं ये सारे आपको भाई डाउनलोड कर लेना अपने फ़ोन के अंदर, तब जाके आपको फोल्डर सारे नजर आएंगे। अदरवाइज कुछ फोल्डर आपको मिसिंग देखने को है जो मिल सकते हैं, लेकिन हाँ विजेट्स आपको जो प्रॉपर दिखाई देंगे। और कोई भी विजेट्स आपको पसंद नहीं आता या एक्स्ट्रा लग रहा है, आप उसे रखना नहीं चाहते, तो सिंपल लॉन्ग प्रेस करके आप क्या कर सकते हो, इसे रिमूव कर सकते हो। एडिट तो आपका नहीं होगा, लेकिन हाँ रिमूव आप ईजिली है जो इसे कर पाओगे। तो I hope कि मैंने आपको सारा चीज़ बता दिया है और आपको वीडियो पसंद आई होगी। और हाँ, यहाँ पे आप देखो कि सबके विजेट्स के नाम नज़र नहीं आ रहे हैं, तो वो आप यहाँ से भाई इस तरीके से रिमूव टेक्स्ट फ्रॉम विजेट्स अगर आपका ऑन है तो आप ऑफ कर दो, लेकिन यहाँ पे सब चाइना में दिखाई देता है तो अच्छा नहीं लगता, तो सिंपल आप इसे ऑफ रखो। उसके बाद यहाँ पे विजेट्स का नाम गायब रहेगा और ये देखने में भी अच्छा लगेगा। तो सब कुछ पता चल ही गया है, ठीक है। और भाई लाइक और शेयर जरूर करना। अब रही बात कि भाई आप इसे सिंपल करना चाहते हो, मैं ये भी बता देता हूँ क्योंकि कुछ लोग एक टाइम के बाद कहते हैं नहीं मुझे सिंपल ही चाहिए, सब कुछ जैसा था वैसा चाहिए, तो उसे कैसे करना है, तो उसके लिए सिंपल आपको अपने फ़ोन का सिक्योरिटी ऐप पे आ जाना है, मैनेज ऐप पे आना है, ट्रिपल लाइन पे जाना है, सो ऑल ऐप करना है, यहाँ पे सर्च करना है launcher, ये रहा। आप अपने launcher को अनइंस्टॉल कर दो। अनइंस्टॉल करते ही यहाँ पे सब कुछ आपका जो नॉर्मल हो जाएगा, लेकिन स्टिल आपको क्या करना है कि आपको फाइल मैनेजर पे जाना है, उसके बाद यहाँ पे इंटरनल में MIUI folder में, बैकअप में, ऑल बैकअप में, और ये जो फोल्डर है ना जो कि मैंने आपको प्रोवाइड किया था इसे आप डिलीट कर दो। अब यहाँ पे जो कुछ भी आपने किया था वो सब कुछ आपके फ़ोन से रिमूव हो गया है और सब कुछ डिफॉल्ट आ चुका है। और ये जो थीम मैं यूज कर रहा हूँ ना, मैं भी कुछ लोग ऑलरेडी पता होगा, अदरवाइज मैं इसके ऊपर जल्दी जो डेडिकेटेड वीडियो लेके आ जाऊँगा कि मैं ये कौन सा थीम है जो यूज कर रहा हूँ, क्योंकि ये मुझे रियल में पसंद आया और आप लोगों को भी पसंद आ रहा होगा। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोन के अंदर विजेट्स को एक्टिवेट कर सकते हो, बाद में उसे हटा के नॉर्मल भी है जो कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगा है तो यार लाइक कर देना और चैनल पर नए तो प्लीज़ Subscribe करना ताकि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो मैं आपको रेगुलर है जो दे सकूँ। सो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, tata bye bye, और प्लीज़ शेयर जरूर करें।